नमस्कार दोस्तों मैं सुमित यादा हूँ आप देख रहे हैं जनता चानना चाहती है दासुनामी पर और एसेसरी जीडी की जो बात लगातार लॉकडाउन से पहले कर रहा था भी कुछ दूने पहले भी मैंने आपको उस तस्विर दिखाई कि चात्र दुबारा दिल ले आना शुरू हो चुके हैं मेरे साथ मौजुद सन्दूबे 36 गड़ के चात्र हैं इससे पहले भी आपने इनों सुना होगा इससे पहले भी इनकी वीडियो मेरे चैनल पर देखी होगी एससे जीडी का क्या मुद्दा है आप लोग बहतर जानते हैं तमाम तस्वीरे आप लोगों ने मेरे चैनल पर देखी कि क्या एससे जीडी का मुद्दा है SSC GD 2018 के वो परिक्षा जिसका result 2020 में merit पास होती है और merit list में से इन लोगों को निकाल दे जाता है ये वो चात्र जो medical, physical और return पास आउट ये सभी वो चात्र जो सभी परिक्षाएं सभी पड़ाव पार करके आए हैं उसके बावजूत इन लोगों को merit से निकाला गया उसके बाद एक जो बड़ा सवाल शुरू होता है वो ये कि vacancies जितनी निकाली गई थी उतनी vacancies पर भरती क्यों नहीं की गई वो vacancies खाली क्यों छोड़ी गई और जब वो vacancies खाली छोड़ी गई वेटिंग लिस्ट में इन लोगों के नाम क्यों नहीं डाला गया यह तमाम बड़े सवाल है अब दुबारा यह लोग आए हैं आगे क्या तजारी है एनी से जानेंगे एनी से समझेंगे तो दूबे जी बताएं आगे क्या तजारी है जी लगबग चार मैना तीन मैना दिल्ली में पहले भी रह चुके हैं तो बीच में भी एक मैना का लोगड़ान हो गया था इसलिए थोड़ा घर चले गया थे बाग कि हम पहले भी अपना पूरा कोशिस करके गये हैं तो इसलिए अब हम पीर से वापस एक मैना का लॉगड़ान था उसके बाद फिर से हम वापस आया और अभी 28 तारी का भूखरताल का परमिशन है तो मैं यह बोलना चाहता हूं कि 28 तारी का भूखरताल का परमिशन है जितने ज्यादा से ज्यादा संक्या में लोग आना चाहते हैं SSC के स्टुडेंट मतलब केंडिडेट वो सब अपने अपने घर से आये क्योंकि यह लाश्ट मौका है और लाश्ट लडाई है उसके बाद वो साहत फॉर्म वाम अगर भी फिल अप होना शुरू जाएंगे त से और हंडेट परसेंट हमें कुछ काम्याभी मिलें इसलिए कि दो तीन महें आप पहले ही बिता के गए कुछ हुआ नहीं लाठी डंडे भी पड़े घरफ्तारिया भी हुई तो निराशा हतासा तो नहीं गए निराशा हतासा तो पुरे तीन साल से जेल रहे हैं अब अब अब लास्ट प्रोटेश्ट बचा है के वल भूख उर्ता है या तो मरेंगे या तो मर्दी मिलेगी यता अर्थी के लिए मतलब इतनी मांग क्यों कोई दूसरा उप NO करीयर बनाने के करें अगर कुछ अनुहनी हो जाए तो कोहन जिम्मेदारी लेगा उसके सरकार जिम्मेदारी लेगी क्योंकि सरकार ने तो ही मतलब हमें इस भूकर दाल करने पर मजबूर किया है तो सरकार ही इसके जिम्मेदार होगी और अगर इस दस दिन में भी सरकार नहीं माने तब क्या क गोरोदीब सरताला किया क्योंकि हमने पहले भी हर जगा कोषी कर चुक्ते हैं मैं हमारा borrowर को से वूकर दाल ए बुखरं करें तो भूर बनी करें कि ऑपार को निर्दई इतने निर्दई सरकार तो नहीं है लेकिन अगर निर्दई कि अब यह अपने ग्रुप के माद्यम से बता दिये हैं कि सबी आए है यह पहले आए थे वो तो पूरे आएंगे और और भी नए लोग जुड रहे हैं जो कि आना चाहते हैं यह थी यह हलात है इस देश में और यह हलात है S.S.C.G.D. के चातरों की लगातार फिछले कुछ दिनों मैंने बात करी तमाम वीडियोस में मैंने बात करी कि S.S.C.G.D. के चातरों की क्या परिशानी है परिशानी ये है कि बेरोजगारी का आलम ये है जो इस तरीके से हतास, निरास, जो आत्म हत्या जिनकों करनी पड़ती है बिरुज़गारी के वज़े से, इनके सपनी नापूरनी के वज़े से अब इनकी मांग साफ है, सीधी सी है कि हमने medical pass किया, हमने सारे exam दिये, उसके बाद आप लोग ने 3 साल तक हमारे result लटकाया, 3 साल तक हमारी merit को लटका के रखा, merit का कोई result नहीं आया, और आता भी है तो हमें उस merit से नकाल दिया जाता है, merit से नकालने के बाद भी आप waiting list नहीं देते हैं तो ये कुछ तवाम सवाल है जिन सवाल का जवाब हम पिछले तीन महीने से माग रहे हैं तीन चार महीने से माग रहे हैं लेकिन जवाब अभी भी नहीं है अब आखी रास्ता भू करताल देखते हैं कि क्या भू करताल के बाद सुनवाई की जाएगी क्या भू करता झालव को थैक करेंबंकी कुछ पर स्थारूए्टाव। क Carry a Hashim